Hey friends, welcome back to my new video. उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग भी अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम फटे पुराने बेकार के कपड़ों से महीनों में बनने वाली दरी को कुछ घंटों पे ही बना के हम रेडी कर लेंगे और बिल्कुल आसान तरीके से कलरफुल सी दरी चटाई आप घर पर ही बना सकते हैं। बिल्कुल फ्री पे बनाने का जो तरीका है बहुत ही आसान है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को एक बार पूरा ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बेस रेडी कर लिया है जिस साइड पे मुझे चटाई बनानी है, दरी बनानी है। नीचे बेडशीट का कपड़ा था, बीच में शॉपिंग बैग है, आप प्लास्टिक बैग भी यूज कर सकते हैं वाटरप्रूफ बनाने के लिए। और ऊपर साड़ी का कपड़ा मैंने रख के देखिए चारों तरफ से मैंने सिलाई लगा के इसको जोड़ के रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने ढाई इंच चौड़ी और यहाँ पे लंबी लंबी पट्टियाँ हमको अलग अलग कलर की पट्टियाँ यहाँ पे हमको कट करनी है। तो आपके पास देखिए साड़ी से आप कपड़ों को कट कर सकते हैं, बेडशीट से कट कर सकते हैं कपड़े को। तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे अलग अलग कलर के देखिए कुर्ती से मैंने कट कपड़े कट कर लिए हैं, सलवार से, साड़ी से और बेडशीट से। तो इसी तरीके से हमको अलग अलग कलर के कपड़ों को कट कर लेना है। ढाई इंच चौड़ी पट्टी हमको कट करना है और ये देखिए चौड़ाई की तरफ से हम पट्टियों को जोड़ के रेडी करेंगे। तो बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही कम समय पे ये आपका ना जो दरी है वो बन के रेडी हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स कुछ कपड़े मेरे पास ना बचे हुए भी हैं तो उनका भी हम यूज कर लेंगे। सिलाई के बाद बहुत सारे कपड़े ऐसे बच जाते हैं और जिनका कोई यूज नहीं होता है। तो ये देखिए पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करना है और जैसे मैं रख रही हूँ वैसे रखना है पट्टी को देखिए, और सिलाई लगा लेना है किनारे किनारे पे। आधा इंच कपड़े को दबाते हुए देखिए इस तरीके से हम पूरा यहाँ पे इसको देखिए सिलाई लगा लेंगे। तो ये एक पट्टी हमने जोड़ ली है। अब इस ये देखिए जो पट्टी हमने जोड़ी है उसके ऊपर देखिए दूसरी वाली पट्टी को डबल करते हुए इस तरीके से हम रखेंगे। तो इस तरीके से देखिए जैसे मैं रख रही हूँ, गैप हमको यहाँ पे देखिए बिल्कुल भी गैप नहीं देना है, बस इस तरीके से हमको जोड़ते जाना है अलग-अलग कलर की पट्टियों को। तो जिससे क्या होगा ना फ्रेंड्स, बहुत ही मुलायम सी ये दरी हमारी बन के रेडी होगी। और देखने के बाद ना जब ये बन के रेडी होगी तो बहुत ही कलरफुल सी भी बन के रेडी होगी, क्योंकि अलग-अलग कलर का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। जितना कलर आप यहाँ पे यूज करेंगे उतनी ही मल्टी कलर पे ये बन के रेडी हो जाएगी। और बहुत ही देखिए कम समय पे बन के रेडी हो जाती है। इसमें कोई भी बुनाई की झंझट नहीं है इस पे आपको, ना ही तो आपको क्रोशिया चलाना है। बस सिंपल सिंपल यदि आपको सिलाई लगानी भी आती है तो इस तरीके की दरी, चटाई, डोरमेट, आप देखिए galicha कुछ भी बना सकते हैं इस न्यू ट्रिक से। तो यहाँ पे देखिए बस इस तरीके से हम अलग-अलग कलर की पट्टियों को जोड़ते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ पट्टियों को जोड़ के रेडी कर लिया है। अभी ये वाली पट्टी और हम जोड़ लेते हैं। फिर फ्रेंड्स मैं इसको देखिए पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि इसको साइडों से किस तरीके से हमको फिनिश करना है। और अभी देखिए जब मैं इसको जोड़ के रेडी कर लूँगी ना तो बहुत ही प्यारा ये बन के रेडी होगा।
तो चलिए फ्रेंड्स, पहले मैं ये सारी पट्टियों को जोड़ के रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। और आपको फ्रेंड्स मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूँगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ पट्टियाँ मैंने इस तरीके से जोड़ ली हैं। अब इसको मैं सारा कंप्लीट कर लूँगी, फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि कैसे ये बनके रेडी हुआ है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको सारी पट्टियों को जोड़ के रेडी कर लिया है और कितना कलरफुल सा लग रहा है बनने के बाद। अब जो साइडों से देखिए, दोनों तरफ साइडों से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको देखिए इस तरीके से हम कट कर देंगे बराबर पे नाप के। तो इस तरफ भी जो कुछ एक्स्ट्रा पट्टियाँ हैं देखिए, इनको भी हम कट करके निकाल देंगे दोनों तरफ से। और ये ना बहुत ही कम समय पे आपका ये बन के रेडी हो जाता है। छोटा साइज बड़ा साइज आप किसी भी साइज पे बना सकते हैं। बनाने का जो तरीका है बहुत ही आसान है। तो कुछ इस तरीके से देखिए मुलायम सा गुदगुदा सा ये बन के रेडी हो गया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बीच पे हमको ना इस तरीके से नाप लेंगे और बराबर पे नापते हुए दो तीन सिलाई हमको बीच पे लगानी है। यहाँ पे देखिए तो बीचों बीच पे ये दो सिलाई हम लगा लेंगे बराबर दूरी नाप के। तो ये ना अलग-अलग पार्ट पे डिवाइड हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए एक सिलाई हम यहाँ से लगा लेते हैं और फिर एक सिलाई हम यहाँ से फिर इस तरफ हम और लगा के इसको रेडी करेंगे। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल धीरे धीरे आपको दिखा रही हूँ कि मैं कैसे सिलाई लगा के रेडी कर रही हूँ। तो एक सिलाई मैंने लगा ली, अब एक सिलाई हम और लगा लेंगे। यहाँ से अब हम एक सिलाई और लगाना स्टार्ट करेंगे। तो पूरा देखिए लंबाई पे हम सिलाई लगा लेंगे। आप चाहें तो बीच बीच पे और भी पास पास पे भी सिलाइयाँ लगा सकते हैं, जिससे कि थोड़ा सा इसका जो है वो और भी अलग लुक आने लगेगा। तो यहाँ पे अभी देखिए मैंने दो ही सिलाइयाँ लगाई हैं, आप बीच पे और भी सिलाइयाँ लगा के इसको कंप्लीट कर सकते हैं। अब हमको देखिए फ्रेंड्स, आपके पास ना कोई भी पुरानी लेस पड़ी होगी साड़ी से निकली हुई, तो वो लेस लेना है। तो ये जो लेस है वो एक इंच चौड़ी लेस मैंने ली है यहाँ पे। ज़्यादा चौड़ी लेस हमको नहीं लेना है और ज़्यादा पतली लेस भी हमको नहीं लेना है। अब ये देखिए एक तरफ कहीं से भी हम यहाँ पे पाइपिंग लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए आप कपड़े से भी पाइपिंग लगा सकते हैं या फिर आपके पास कोई बेकार लेस है तो आप देखिए लेस से ना आपकी पाइपिंग बहुत ही जल्दी जल्दी लग के रेडी हो जाती है। तो चलिए अब इसके चारों तरफ हम लेस इस तरीके से देखिए लगा के पूरा इसको रेडी कर लेंगे, जिससे कि देखिए कोई भी धागे वगैरह जो हैं वो बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे और ये जो हमारी दरी है उसका जो लुक है वो और भी अच्छा आने लगेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से देखिए कपड़ों को सेट करते हुए दबाते हुए अच्छे से हमको सिलाई लगानी है।
और जब ये कॉर्नर आएगा ना फ्रेंड्स, तो वहाँ पे आपको देखिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा कि मैं किस तरीके से घुमा के सिलाई लगा रही हूँ। तो बस इसी तरीके से देखिए धीरे धीरे सिलाई लगाना है और सारी ये जो पट्टियाँ हैं ना, इनको हमको दबाते हुए सिलाई लगाना है। ध्यान रखना है कि देखिए पट्टियों पे अच्छे से सिलाई होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये जो कॉर्नर आया है तो यहाँ पे इस तरीके से घुमाते हुए हल्का सा देखिए इस तरीके से हमको यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। थोड़ा सा कपड़ा यहाँ पे फोल्ड करते हुए लेस का, और फिर इस तरीके से देखिए हम पूरा यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। और जहाँ भी कॉर्नर आता है तो बस वहाँ पे आपको हल्का सा यहाँ पे देखिए घुमाते हुए आपका ये जो कॉर्नर है ना वो अपने आप ही बन जाता है। ये देखिए, तो अभी ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो कॉर्नर आया है यहाँ पे भी हम देखिए कपड़े को, लेस को इस तरीके से घुमाते हुए थोड़ा सा ऊपर की तरफ हम फोल्ड करेंगे और फिर आपका जो कॉर्नर है वो अपने आप ही बन जाता है। तो इस तरीके से आपके पास भी कोई बेकार लेस है तो आप बहुत ही आसान तरीके से पाइपिंग लगा सकते हैं। या फिर देखिए यदि आप सिलाई वगैरह करते हैं तो आप कपड़े से भी पाइपिंग इस पर लगा के रेडी कर सकते हैं। और लेस है यदि आपके पास पे एक इंच चौड़ी साड़ी से निकली हुई लेस आपको लेना है और उससे देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये पाइपिंग आपकी लग गई है। तो अभी देखिए चारों तरफ हमने लेस इस पे लगा के रेडी कर ली है और देखिए फ्रेंड्स कितना कलरफुल सा बन के ये रेडी होगा। और बीच में हमने शॉपिंग बैग लगाया है तो ये स्लिप भी नहीं होती है। तो आप इसको बैठने के लिए दरी चटाई के जैसे यूज कर सकते हैं, डोरमेट के जैसे यूज कर सकते हैं। और बनने के बाद बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। छोटा बड़ा साइज आप किसी भी साइज पे इसको बना सकते हैं। अब नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। अब नेक्स्ट आइडिया भी आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने बेडशीट से कपड़े को कट कर लिया है। 11 इंच इसकी चौड़ाई है और 14 इंच इसकी लंबाई है। और इसी साइज पे देखिए मैंने दो पीस कपड़े के कट किए हैं और दो पीस हमको देखिए राइस बैग के कट करना है। नीचे देखिए मैंने प्लास्टिक की बोरी रखी है और ऊपर देखिए कपड़े को रखते हुए ये दो पीस हमने क्विल्ट करके रेडी कर लिए हैं। ग्यारह इंच इसकी चौड़ाई है और चौदह इंच इसकी मैंने लंबाई रखी है और दो पीस हमारे रेडी हैं। किसी भी पुरानी बेडशीट साड़ी से आप इसको बना सकते हैं। अब चौदह इंच हमको यहाँ पे देखिए लंबी चेन लेना है और चेन पे देखिए फ्रंट से रनर डाल के हम रेडी कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए आप पहले भी रनर डाल सकते हैं या फिर बाद पे भी आप रनर डाल के रेडी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए अब चेन को इस तरीके से देखिए कपड़े के ऊपर उल्टा करते हुए रखना है और एक बार इस तरीके से देखिए हम पूरा सिलाई लगा लेंगे। तो एक बार हमने सिलाई लगा ली। अब यहाँ पे देखिए कोई भी पुरानी साड़ी या फिर दुपट्टे का कपड़ा आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने चेन को खोल लिया है और अब इसी साइज पे मैंने साड़ी का कपड़ा लिया है। साड़ी का कपड़ा या फिर आप शॉपिंग बैग भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और चेन के ऊपर कपड़े को इस तरीके से रखते हुए हम एक बार पूरा सिलाई लगा लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए अब इस तरीके से पलटते हुए हमको ऊपर की तरफ यहाँ पे टॉप सिलाई लगा लेना है, जिससे कि जो किनारे की सिलाइयाँ हैं वो अच्छी तरीके से देखिए बैठ जाएंगी। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने इसको रेडी कर लिया। दूसरा वाला पीस भी हम सेम तरीके से इसी तरीके से देखिए चैन को रखते हुए पहले सिलाई लगा लेंगे और फिर सिलाई लगाने के बाद देखिए साड़ी का जो कपड़ा था उसको हम इस तरीके से रखेंगे और चैन के ऊपर और फिर चैन के किनारे किनारे पे देखिए जहाँ पे पहले हमने सिलाई लगाई थी तो फिर से एक बार सिलाई लगाएंगे और फिर कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए टॉप सिलाई लगा के हम इसको रेडी कर लेंगे। तो दोनों पीस हमारे इसी तरीके से रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने सिलाई लगा ली। अब यहाँ पे हम देखिए रनर डाल के रेडी कर लेंगे। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को पूरा इस तरीके से कट करके अलग कर देना है। तो कपड़े हमारे कट हो गए हैं दोनों पीस को सेम तरीके से देखिए हमको कपड़ों को कट करके रेड अलग करना है जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है। और आप चाहें तो यहाँ पे नीचे की तरफ भी सिलाई आप लगा सकते हैं, जिससे कि जो कपड़े हैं वो खिसकेंगे नहीं। पर इसको फ्रेंड्स हम ना थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे। तो अभी देखिए सबसे पहले तो आप रनर डाल लीजिए इस पर। तो इस तरीके से देखिए हम रनर डाल के पहले रेडी कर लेते हैं। और रनर को डालना बहुत ही आसान होता है। तो ये देखिए हमने रनर डाल लिया है और एक साइड पे इसको लॉक कर लेंगे। अब इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स एक तरफ हमारा अस्तर का कपड़ा है और एक तरफ हमने जो प्लास्टिक की बोरी जोड़ी थी और वो है। तो यहाँ पे देखिए एक तरफ हम आ, हमने सिलाई लगा ली किनारे किनारे पे। अब यहाँ पे भी थोड़ा सा कपड़ा बीच पे छोड़ते हुए हम यहाँ पे देखिए इस तरफ यहाँ पे थोड़ा सा देखिए सिलाई लगा लेंगे और बीच पे थोड़ी सी जगह छोड़ेंगे और फिर इस तरफ भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो जैसे हमने ये सिलाई लगाई है वैसे ही देखिए यहाँ पे हमको इसको रेडी करना है। तो दोनों तरफ इस तरीके से देखिए हमने सिलाई लगा ली है यहाँ पर। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इनको ना इस तरीके से सेट करके रखना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से जैसे मैंने सेट किया है वैसे ही सेट करके रखेंगे। और यहाँ पे देखिए दोनों तरफ किनारों पे हमको यहाँ पे सिलाई लगा लेना है किनारे किनारे पे। तो जैसे एक तरफ हमने सिलाई लगाई है वैसे ही देखिए बीच पे थोड़ा सा खुला है। अब इस तरफ भी हम सिलाई लगा लेते हैं। और फ्रेंड्स देखिए जब ये बन के रेडी होगा ना तो कोई भी धागे वगैरह बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे और इसमें कोई पाइपिंग वगैरह की ज़्यादा आपको झंझट भी नहीं है। तो इस तरीके से देखिए अब इसको पाइपिंग लगा लेंगे हम। यहाँ पे दोनों तरफ किनारों पे देखिए शॉपिंग बैग लेना है और शॉपिंग बैग से एक इंच चौड़ी हमको पाइपिंग की पट्टी कट करना है। और इस तरीके से देखिए पाइपिंग लगा लेंगे। शॉपिंग बैग से ना फ्रेंड्स बहुत ही जल्दी पाइपिंग आपकी लग के रेडी हो जाती है। या फिर आपके पास देखिए पुराने कपड़ों से भी आप पाइपिंग लगा सकते हैं, साड़ी है, दुपट्टे हैं उनसे। तो ये देखिए हमने पाइपिंग से इसको फिनिश कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसके ना कॉर्नर हमको कट करने हैं, तो दो यहाँ पे देखिए दो इंच बाई दो इंच के हम यहाँ पे कॉर्नर कट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए चारों तरफ पहले हम निशान लगा लेंगे टू टू इंच पे और फिर इस तरीके से देखिए चारों तरफ मैंने निशान लगा लिए। अब ये जो कॉर्नर हैं इनको हम कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से देखिए बहुत ही आसान तरीके से जैसे हम छोटे साइज पे बना रहे हैं आप बड़े साइज पे भी इस storage bag को बना सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये जो साड़ी का कपड़ा जो हमने बाद पे लगाया था उसके कॉर्नर हमको अलग बनाने हैं इस तरीके से देखिए। और ये जो जिस पे प्लास्टिक की बोरी हमने जोड़ के रेडी करी थी उसके कॉर्नर हमको अलग से सिलाई लगा के सेट करना है। देखिए ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैं ये लगा रही हूँ वैसे ही हम लगाएंगे। पहले ये देखिए जो जिस पे बोरी पे हमने बेडशीट जोड़ के जो रेडी किया था पहले हम उसके कॉर्नर पे देखिए सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स चारों तरफ मैंने सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पे देखिए हमने चारों तरफ से सिलाई लगा ली। अब ये जो खुली हुई जगह थी वहाँ से इसको हम पल-, पलटेंगे पहले। ये देखिए इस तरीके से पलट के इसको अच्छे से हम सेट कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से इसको सेट कर लेंगे। और ये जो चारों कॉर्नर हैं उन पे हमको एक बार और सिलाई लगानी है और पाइपिंग लगा के फिर हम इसको रेडी कर लेंगे, जिससे कोई भी धागे वगैरह देखिए बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसको बनाएंगे और बहुत ही कम समय पे बहुत ही देखिए प्यारा सा हमारा ये ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाता है, जिस पे आप मेकअप की चीज़ें स्टोर कर सकते हैं। छोटी-छोटी जो चीज़ें आपकी जो इधर-उधर बिखरी रहती हैं आप उनको भी स्टोर करके इधर इस पे रख सकते हैं। और जैसे हमने छोटे साइज़ पे इस बैग को बनाया है आप बड़े साइज़ पे भी इस storage bag को बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए चारों तरफ से मैंने इस पे पाइपिंग लगा ली है। अब इसको हम देखिए पलट लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स पलटने के बाद इसके जो चारों कॉर्नर हैं उनको अच्छी तरीके से देखिए निकाल के हम सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा जो खुली हुई जगह है इस पे भी हम अभी सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से आपका ये छोटा सा प्यारा सा स्टोरेज मेकअप बैग आप इसको यूज कर सकते हैं। छोटे-छोटे जो कपड़े होते हैं इधर-उधर जो बिखरे रहते हैं आप उनको भी इस पर रख सकते हैं और बहुत ही अच्छा बना है ये। सिलाई का सामान आप इस पे स्टोर कर सकते हैं। छोटा सा आइडिया था, उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। तो जो नेक्स्ट आइडिया है वो भी आपको बहुत ही पसंद आएगा। तरीके से देखिए ये दो पीस हमारे रेडी हैं। अब देखिए फ्रेंड्स इसको बड़ा छोटा कट नहीं करना है हमको, जिस साइज़ पे हमने पहले कपड़े को कट किया था उसी साइज़ पे मैंने ट्रांसपेरेंट शीट को भी कट किया है और तेरह इंच लंबी हमको यहाँ पे चेन लेना है। अब ये जो ट्रांसपेरेंट शीट थी उसको बीच से हम देखिए कट कर देंगे इस तरीके से। तो दो पीस हमारे यहाँ पे रेडी हो गए हैं। अब सबसे पहले तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दो तीन इंच चौड़ी और लंबी दो पट्टियाँ हमको लेना है। तेरह इंच लंबी पट्टी हम लेंगे और तीन इंच चौड़ी, ढाई इंच चौड़ी आप पाइपिंग बनाने के लिए पट्टी ले सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए इस पट्टी को इस तरीके से डबल करते हुए हमको रखना है ट्रांसपेरेंट शीट के ऊपर और एक सिलाई पहले हम लगा लेंगे। तो दोनों पीस पे पहले देखिए हमको यहाँ पे सिलाई लगा लेना है। तो इस पे भी पहले हम सिलाई लगा लेते हैं। और यहाँ पे देखिए हमको ना पाइपिंग बनाना है जिससे कि जो हमारा ये जो बैग है बहुत ही प्यारा सा बन के रेडी होगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमको यहाँ पे पाइपिंग बना के रेडी करना है। तो यहाँ पे देखिए ये एक पे मैंने जैसे पाइपिंग बनाई है वैसे ही दूसरे वाले पे भी हम पाइपिंग बना के रेडी कर लेते हैं। तो दोनों पीस हमारे यहाँ पे देखिए रेडी हो गए हैं। इसी तरीके से इसको रेडी करना है या फिर आपके पास लेस वगैरह है तो आप लेस भी लगा सकते हैं। अब चेन को सीधा रखना है और उसके ऊपर देखिए इस तरीके से ये ट्रांसपेरेंट शीट को हम इस तरीके से रखेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। अब ये दूसरा वाला जो पीस था ट्रांसपेरेंट शीट वाला उसको भी रखेंगे और दूसरी तरफ से रखते हुए देखिए सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमारी देखिए चेन बहुत ही फिनिशिंग से और बहुत ही आसान तरीके से लग के रेडी हो जाती है। तो यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा चेन थी वो मैंने देखिए कट कर दिया है। अब इसकी लंबाई चौड़ाई बारह इंच बाई बारह इंच है। अब देखिए नीचे मैंने कपड़े को रखा है और उसके ऊपर मैंने ये जो ट्रांसपेरेंट शीट थी उसको उल्टा करते हुए रखा है और चारों तरफ से देखिए हम इसको पिनअप कर लेंगे। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, पिनअप करने से पहले यहाँ पे हमको एक पट्टी बना के रेडी करनी है। देखिए तो यहाँ पे दस इंच लंबी और चार इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है और उसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमको एक पट्टी यहाँ पे बना के रेडी करना है सबसे पहले तो। अब हम यहाँ देखिए इसके चारों तरफ पहले हम सिलाई लगा देते हैं। तो देखिए चारों तरफ पहले हम इसके सिलाई लगा लेंगे। चारों तरफ से सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा देखिए कपड़ा है उसको हमको कट कर देना है। अब यहाँ पे लेना है हमको पट्टियाँ शॉपिंग बैग से। देखिए मैंने बहुत सारी पट्टियाँ कट कर ली है, या फिर आप देखिए कपड़े से भी पाइपिंग लगा के आप इसको रेडी कर सकते हैं। शॉपिंग बैग से ना फ्रेंड्स बहुत ही जल्दी जल्दी पाइपिंग लग के हमारी रेडी हो जाती है।
तो या फिर आप देखिए मैचिंग के कपड़े से भी यहाँ पे आप चारों तरफ पाइपिंग लगा सकते हैं। तो मैंने चारों तरफ इसको देखिए पाइपिंग लगा के रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए दो इंच बाई दो इंच का हमको यहाँ पे बॉक्स बनाना है। तो यहाँ पे देखिए किनारे से सिलाई को छोड़ते हुए मैंने यहाँ पे दो इंच बाई दो इंच के ये बॉक्स बनाए हैं। तो चारों तरफ ये जो बॉक्स हमने बनाए हैं उनको इस तरीके से देखिए हम कट कर लेंगे अब। तो यहाँ पे देखिए एक साइड पे हमको इसके कॉर्नर को देखिए सिलाई लगाना है पहले हमको, ये देखिए। तो पहले हम यहाँ पे देखिए एक कॉर्नर को सिलाई लगा लेंगे, बहुत ही आसान है, इस तरीके से पकड़ते हुए आपकी सिलाई लग जाएगी। तो ये वाला कॉर्नर देखिए हमने सिलाई लगा लिया और फिर इस पे भी हम सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको इस तरीके से सेट करते हुए हम आराम से सिलाई लगाएंगे, बहुत ही आराम से आसानी से आपकी सिलाई लग जाएगी। देखिए आप धीरे-धीरे सिलाई लगाइएगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये जो पट्टी हमने बना के रेडी करी थी, तो एक तरफ हम ये पट्टी बना लगा के रेडी करेंगे। तो इस तरीके से देखिए बीच सेंटर पे ये जो कॉर्नर का ये जो बीच सेंटर है उस पे हमको इस तरीके से पट्टी को रखना है और सिलाई लगा लेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए यदि आपकी सिलाई मशीन पे ट्रांसपेरेंट शीट पे सिलाई नहीं होती है फ्रेंड्स, तो आप न्यूज़पेपर को रख के सिलाई लगा सकते हैं, आपकी आसानी से सिलाई हो जाएगी। और दो इंच यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा पट्टी थी तो मैंने कट कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए इस तरफ भी बीच सेंटर पे पट्टी को रखते हुए हम यहाँ पे भी देखिए सिलाई लगा लेंगे। तो बहुत ही प्यारा सा ये आपका देखिए बैग बन के यहाँ पे रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। इसको आप कहीं पे भी ना हैंग भी कर सकते हैं ऊपर, और जैसे मैंने इस साइज पे बनाया है छोटे साइज पे, आप इसको बड़े साइज पे भी बना सकते हैं। अब ये देखिए चारों तरफ से ये जो कॉर्नर हैं उन पे इस तरीके से हम पाइपिंग लगा लेंगे, जिससे कि जो भी धागे वगैरह हैं वो बिल्कुल भी देखिए निकलेंगे नहीं और बहुत ही फिनिशिंग से आपका ये बैग बन के रेडी होगा और लंबे टाइम तक चलेगा। तो चारों तरफ देखिए मैंने इस तरीके से लगा लिया है, कोई भी धागे वगैरह नहीं निकलेंगे। अब इसके जो चारों कॉर्नर हैं उनको अच्छी तरीके से देखिए इस तरीके से निकाल के हम सेट कर लेंगे। तो इस बैग पे आप देखिए मेकअप की चीज़ें रख सकते हैं और पेंसिल वगैरह आप इस पे स्टोर करके रख सकते हैं। मेकअप की चीज़ें, पेंसिल, आप इस पे छोटे-मोटे कपड़े, बहुत सी चीज़ें आप इस पे स्टोर करके रख सकते हैं। इसका यूज आप अपने हिसाब से कर सकते हैं फ्रेंड्स। चौदह इंच इसकी हमको चौड़ाई रखना है और अठारह इंच हमको बोरी की लंबाई रखना है। अब बोरी के साइज पे ही कोई भी बचा हुआ कपड़ा या फिर आपके पास कोई ब्लाउज़ पीस है, सूट से बचा हुआ कपड़ा है, उसको आप देखिए कट कर लीजिए। सेम साइज पे ही हमको कट करना है। और नीचे की तरफ देखिए मैंने लगाने के लिए साड़ी का कपड़ा कट कर लिया है। अब इसको चारों तरफ से सिलाई लगा के हमने क्विल्ट करके रेडी कर लिया है।
चौदह इंच इसकी चौड़ाई है और अठारह इंच इसकी लंबाई है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको कुल्ट करके रेडी कर लिया है। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे। अब यहाँ पे हमको चेन लेना है चौदह इंच लंबी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से चेन को खोल के हम इस तरीके से रखेंगे और फिर लगाएंगे। चौदह इंच वाली जो साइड है हमारी, वहाँ पे हमको चेन को देखिए इस तरीके से उल्टा करते हुए रखना है ऊपर की तरफ कपड़े के ऊपर। चेन को मैंने देखिए उल्टा करते हुए किनारे पे रखा है और एक सिलाई हम इस तरीके से लगा लेंगे। तो ये सिलाई मैंने लगा ली है। अब दूसरी तरफ भी चेन को उल्टा रखेंगे और एक सिलाई लगा के देखिए चेन को पहले हम जोड़ लेंगे। तो जैसे मैं चेन को जोड़ के रेडी कर रही हूँ फ्रेंड्स, वैसे ही चेन को जोड़ के हमको रेडी करना है। दोनों तरफ हमने चेन को जोड़ के रेडी कर लिया है। अब शॉपिंग बैग से हमको देखिए चौदह इंच लंबी और दो इंच चौड़ी पट्टी कट करना है। तो दो पट्टी कट करना है। आप यहाँ पे कपड़े की पट्टी भी कट करके लगा सकते हैं। अब ये देखिए चेन के ऊपर इस तरीके से इस पट्टी को हमको रखना है और एक सिलाई हम लगा लेंगे। तो इस तरीके से देखिए जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ वैसे ही सिलाई लगा के ये देखिए इसको रेडी करना है। तो जैसे हमने एक तरफ पट्टी को जोड़ के रेडी किया था वैसे ही देखिए दूसरी तरफ भी हम पट्टी को जोड़ के इस तरीके से रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए दूसरी तरफ भी मैंने पट्टी को जोड़ लिया है। अब ये देखिए अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करते हुए पहले हमको टॉप सिलाई लगाना है। तो एक बार देखिए किनारे पे हम टॉप सिलाई लगा लेंगे और जैसे एक तरफ हम रेडी कर रहे हैं वैसे ही हम दूसरी तरफ भी रेडी करेंगे। तो इस दूसरी तरफ भी पहले हम टॉप सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे। यहाँ पे देखिए पट्टी को हमने इस तरीके से रखते हुए टॉप सिलाई लगा ली है। अब इस तरीके से देखिए इसको उल्टा करना है और एक बार पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करना है और एक बार हमको इस तरीके से देखिए सिलाई लगा लेना है। अब जो हमारी जो चेन है वो देखिए बहुत ही फिनिशिंग से लग के रेडी है। अब कोई भी धागे वगैरह हमारी चेन पे नहीं फंसेंगे और जब ये बैग बन के रेडी होगा तो कोई किसी को पता भी नहीं चलेगा फ्रेंड्स कि हमने इसको बोरी से बना के रेडी किया है। आप बोरी की जगह पे फोम सीट, रबड़ सीट से भी इसको बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए अब इस तरीके से बीचों बीच पे चेन को रखना है और हमको पहले देखिए रनर डाल के रेडी कर लेना है। तो आपको देखिए इस तरीके से रनर को पहले लगा के चेन पे रेडी करना है।
एक बार देखिए रनर को इस तरीके से हम डाल के रेडी करेंगे और नीचे की तरफ से इसको हम निकाल देंगे। अब एक बार हम रनर को और डाल के देखिए इस तरीके से लगा के हम इसको रेडी कर लेंगे। तो अब ये हमने देखिए चेन पे रनर को लगा लिया है। अब जो भी साइडों से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हमको कट कर देना है। तो दोनों साइडों से जो एक्स्ट्रा कपड़ा था वो मैंने कट कर दिया है। अब इसको पलट के हमको देखिए उल्टा करके इस तरीके से देखिए उल्टा कर लेंगे हम। और ये देखिए कुछ इस तरीके से ये इसको उल्टा करना है। अब देखिए इस तरीके से बीच सेंटर निकालते हुए आप निशान लगा लीजिए या फिर कट लगा लीजिए। तो मैंने कट लगा दिए हैं बीच सेंटर लगा निकालते हुए। अब देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बीच सेंटर को बीस चैन को बीच सेंटर से मिलाते हुए मैंने रखा है और साइडों पे देखिए सिलाई लगा देंगे। और ये दूसरी तरफ भी देखिए ये जो कट मैंने लगाया था बीच सेंटर का और ये चैन को मिलाते हुए दूसरी तरफ भी देखिए हम इस तरीके से सिलाई लगा के इसको जोड़ देंगे। अब यहाँ पे देखिए साइडों को हमको पट्टी लेना है कपड़े की या फिर शॉपिंग बैग की। इस तरीके से देखिए हमको यहाँ पे साइडों पे पाइपिंग लगा के इसको रेडी करना है। एक बार पट्टी को रखते हुए सिलाई लगा लेंगे और फिर इस तरीके से देखिए पलटते हुए हमको इसको फिनिश करना है, जिससे कि देखिए कोई भी बोरी के जो धागे हैं, कपड़े के जो धागे हैं वो बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे एक तरफ मैंने पाइपिंग लगाई है वैसे ही दूसरी तरफ भी हम पाइपिंग लगा के इसको रेडी कर लेंगे। पट्टी को इस तरीके से देखिए रखेंगे। तो ये मैंने डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी ली है पाइपिंग लगाने के लिए। और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर देंगे। अब ये देखिए सामने की तरफ इस तरीके से फोल्ड करते हुए पकड़ना है और अंदर की तरफ ये देखिए कपड़े को फोल्ड करते हुए हमको एक बार इस तरीके से सिलाई लगा के इसको रेडी कर लेना है। तो दोनों तरफ देखिए पाइपिंग से पूरा फिनिश हो गया है। अब कोई भी धागे वगैरह बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। अब यहाँ से फ्रेंड्स आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, नहीं तो फिर आपको देखिए समझ पे नहीं आएगा। अब इसको देखिए चेन को मैंने थोड़ा सा खोला है और कपड़ों को देखिए जैसे मैं सेट कर रही हूँ ना वैसे ही सेट करके इसको देखिए रखना है। पहले तो अच्छी तरीके से इनको देखिए ये जो कॉर्नर है कॉर्नर से कॉर्नर को इस तरीके से तिरछा मिलाते हुए रखना है। तो दोनों तरफ इस तरीके से पहले आप कपड़ों को देखिए सेट करते हुए रख लीजिए। तो कुछ इस तरीके से आपका ये बैग का शेप आ जाएगा। ये देखिए अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए साइडों पे हमको कुछ निशान यहाँ पे लगाने हैं। अब हमको टेप लेना है और देखिए ऊपर की तरफ हमारी चैन है तो नीचे की तरफ पहले निशान लगाएंगे तीन इंच पे। और फिर देखिए यहाँ पे टेप रखते हुए तीन इंच पे निशान लगाया, फिर ऊपर की तरफ टेप रखते हुए साढ़े चार इंच पे हमको निशान लगाना है और इस तरीके से तिरछा मिलाते हुए हमको निशान लगा लेना है। तो ये देखिए इस तरीके से तिरछा निशान हमारा लग गया है।
अब ये जो हमने निशान लगाया है तो उसको देखिए हम आ, सिलाई लगा लेंगे। अब ये देखिए दूसरी साइड, ये देखिए नीचे की तरफ हमको तीन इंच पे निशान लगाना है और ये चेन जिस तरफ है हमारी वहाँ पे साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है और इस तरीके से तिरछा हम मिला देंगे। और ये देखिए तिरछा मिलाते हुए हमको सिलाई लगा लेना है। एक तरफ देखिए हमने दोनों तरफ सिलाई हमने लगा ली है। अब दूसरी साइड देखते हैं तो नीचे की तरफ देखिए तीन इंच पे हमको निशान लगाना है और ऊपर की तरफ हमको साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है और तिरछा मिलाते हुए हमको निशान लगा लेना है। और फिर ये जो निशान हमने लगाए हैं तो उस पर हमको सिलाई लगा लेना है। तो जैसे हमने पहले सिलाई लगाई है तो वैसे ही देखिए यहाँ पे भी हमको सिलाई लगा के इस तरीके से रेडी कर लेना है। चेन वाली साइड पे हमको देखिए साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है और नीचे की तरफ हमको तीन इंच पे। बहुत ही आसान है और बहुत ही प्यारा सा बैग हमारा बन के रेडी होगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको देखिए समझ पे तो ज़रूर आया होगा। तो चारों तरफ देखिए हमने सिलाई लगा ली। अब देखिए थोड़ा सा आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए हम ये देखिए जो कॉर्नर है उनको देखिए इस तरीके से हम कट कर देंगे। तो चारों तरफ मैंने कटिंग कर ली है आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए। अब शॉपिंग बैग ले लीजिए या फिर कपड़े की से भी आप पाइपिंग पट्टी लगा सकते हैं। तो एक इंच चौड़ी हमको पट्टियाँ कट कर लेनी है और देखिए पाइपिंग लगाते हुए चारों तरफ से इसको हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने चारों तरफ से पाइपिंग लगाते हुए इसको रेडी कर लिया और बहुत ही प्यारा सा storage bag हमारा यहाँ पे रेडी है। बहुत ही प्यारा सा पाउच हमारा फिनिशिंग के साथ बन के रेडी हो गया है। और बचे हुए कपड़े से, बेकार पड़े कपड़े से, बोरी से, शॉपिंग बैग से बहुत ही यूजफुल सी चीज़ हमारी यहाँ पे बन के रेडी हो गई है। तो बहुत ही प्यारा सा storage bag है। आप इस पे मेकअप की चीज़ें रख सकते हैं, सिलाई का सामान रख सकते हैं, कुछ भी आप इस पे स्टोर कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना। मिलेंगे जल्दी एक नए वीडियो में।